कुछ पहली बार अच्छा काम किए हैं। एक बार किए थे तो क्या बन गया था? कुछ और बन गया था।
Hello everyone, कैसे हो आप सभी। Welcome back to my new video. तो अभी जो मैंने एक छोटा सा क्लिप आप लोग को सुनाया उसका एक मेरा स्टोरी है, बता देती हूँ। एक बार क्या हुआ था ना, बड़े जद्दोजहद के बाद मैंने दूध की मलाई उतार उतार के उतार उतार के बहुत ज़्यादा मलाई जमा मतलब स्टोर कर ली थी, रख ली थी फ्रिज में। एंड इसके बाद से मैंने क्या किया, मैंने देखा था एक वीडियो जिसमें वो लोग मिक्सी में मलाई को चला के और घी निकालते हैं। मैंने मिक्सी में चलाया तो बस बाई डिफ़ॉल्ट क्या उसमें हुआ, क्या टेक्निक नहीं मैं प्रॉपर कर पाई, मेरा पूरा मलाई का ख़राब हो गया, घी निकला ही नहीं। तो इस बार मैंने अच्छे से ट्राई किया था, एकदम दिल जान से अच्छे से, क्योंकि जब पहली बार में कोई चीज़ें बिगड़ जाती है ना तो सेकंड बार करने में थोड़ा डर लगता है। बट मैंने इस बार भी जो मिक्सी चलाया ना उस बार भी मुझे डर लगा था, पता नहीं घी अच्छे से निकलेगा कि नहीं, बट निकल गया। इतना सारा मैंने मलाई रखा था तो इसका घी निकाल लिया। एंड इसके बाद से मैंने ब्लॉग स्टार्ट किया। तो शाम का टाइम हो रहा था, अभी मेरा वेट दो के जी बढ़ गया है, मतलब मेरा वज़न दो के जी बढ़ गया है, मतलब कि मैं दो किलो मोटी हो गई हूँ। तो क्योंकि एक महीने से मैंने एक्सरसाइज बिल्कुल भी बंद करके रखा है, पता नहीं कब से स्टार्ट करूँगी। I think कि पहली तारीख से मैं स्टार्ट करूँ, खुद को प्रिपेयर कर रही हूँ अभी, क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग होता है एंड काम मेरा हो नहीं पाता है। अभी उथल पुथल सा है, उठती नहीं हूँ टाइम से, तो अभी उसके लिए ना टाइम प्रॉपर बनाना पड़ेगा। चावल यहाँ पे थोड़ा भी नहीं फटका हुआ था, मतलब कि चावल साफ़ नहीं था, तो यहाँ लेके आ गई थी चावल फटकने। दादी शाम को बर्तन धुल लेती हैं, सुबह में भी अगर मैं सोई रहती हूँ तो बर्तन धुल लेती हैं। वैसे तो मैं कोशिश करती हूँ रात में धुल लूँ, बट नहीं अगर धुल पाती हूँ, दादी मना कर देती हैं कि रात हो गया रहने दो, मत धुलो, जाओ आराम करो बनाने खिलाने के बाद। तो फिर मैं चली जाती हूँ सोने। फिर सुबह जल्दी दादी उठ जाती हैं, उनके टाइम से तो मैं नहीं उठ पाऊँगी कभी भी, साढ़े तीन चार बजे वो कभी भी उठ जाती हैं सुबह में, तो फिर मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता है, तो उठ के धुल देती हैं। शाम को भी बर्तन कभी कभी धुल देती हैं, वो भी अभी जब से आँख का ऑपरेशन हुआ था तो दो तीन महीने तो मैंने कुछ भी उनको करने नहीं दिया। फिर उसके बाद जब से नेपाल से आई हैं तो थोड़ा बहुत हेल्प कर देती हैं मेरा, तो अच्छा रहता है। तो दादी को मैंने बोला कि आप बर्तन धुल लो, मैं चावल फटक लूँगी। तो दादी चावल बर्तन धुल के चली गई टहलने, मैं लेके बैठ गई थी चावल फटकने। झाड़ू वाड़ू लगा के आई थी, प्यास इतना तेज़ लगा था ना, पवन जी से पानी मांगा, पवन जी ने पानी दिया, मैंने पानी पिया। एंड इसके बाद जो चावल है ना उसमें बहुत ज़्यादा धान है, इसीलिए जब धान धान कूटने वाला मशीन आता है तो मैं वहाँ रहती हूँ, क्योंकि ना जब वो लोग मशीन में धान डाल देते हैं तो बोरे को अच्छे से झाड़ के साफ़ नहीं करते हैं, उसी में चावल रख देते हैं। तो उसमें जो है ना धान में जो होता है एक अलग सा रेशा होता है जो बोरे में पकड़ा रहता है, एक मतलब खुरदुरापन सा होता है जो बो, बोरे में ना पकड़ा रहता है। तो फिर अगर झाड़ो ना ना तो वही धान रह जाता है, उसमें फिर चावल रखा जाता है, कुटवा के रख देते हैं मशीन वाले, तो फिर वो चावल हमको बीनना पड़ता है, फटकना पड़ता है, फिर वही डबल मेहनत हो जाता है। तो वही काम मेरे साथ हुआ था। इस बार जब धान कुटाया था ना तो चावल में धान रह गया था, बोरा साफ से झाड़े नहीं थे लोग। वो लोग थोड़ा सा इतना रिस्पॉन्सिबल होते नहीं हैं, हमको अपना काम रहता है तो हम अच्छे से देख के कर लेते हैं। बट इस बार जब धान कुटाए तो मैं कुछ काम कर रही थी, आई थिंक कि खाना बना रही थी तो नहीं कर पाए। इसमें इतना धान था ना, मेरा तो दिमाग ही ख़राब हो गया था। ऊपर से ही देखिए दिख रहा है कूड़ा करकट, इसमें बोरा नहीं झाड़ते हैं लोग, मेन यही दिक्कत होता है। एंड इसके बाद से मैं धान साफ़ कर ली थी। शाम में सब लोग सोच रहे थे क्या बने क्या बने क्या बने, तो फिर मैं लग गई थी खाना बनाने की तैयारी में। तो आज मैं बनाऊँगी ना जो हमारे वहाँ होता है ना, हम लोग बोलते हैं दाल का दूल्हा। पहले जब हम लोग छोटे रहते थे ना तो जब मम्मी बनाती थी तो हम लोग पूछते थे मम्मी क्या बना है, तो कहती थी तुम्हारा दूल्हा आया है, ऐसे दूल्हा आया है, मतलब नहीं होता है छोटे बच्चों को चिढ़ाते हैं दूल्हा बना है, तो हम लोग इसे दाल का दूल्हा बोलते हैं। आपके वहाँ क्या बोलते हैं इस रेसिपी को मुझे बताएगा ज़रूर। प्रॉपर मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ, मैंने शूट किया था तो मैंने सोचा शेयर क्यों ना किया जाए। तो यहाँ पे मैंने लिया है दाल, अरहर और चने की मिक्स दाल है जो कि मैं डेली बनाती हूँ दाल में, मैं और कोई दाल मिक्स नहीं करती हूँ, ओनली चना और अरहर। उसको धुल लिया है, पानी डाल दिया है, हल्दी नमक, इसमें डालेंगे चार मिर्च हरे और पाँच छः छः लहसुन की कलियाँ, इसको मैंने छील लिया था। इसको डाल के ना जैसे हम लिट्टी मतलब बाटी और चोखे के साथ दाल बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे। तो ये अच्छे से मतलब सब कुछ तैयार करके और सीटी लगा देना है जब तक कि दाल गले ना, अपने अंदाज से। मैं ये नहीं बता रही हूँ कितनी सीटियाँ लगानी है, सबके दाल का अलग-अलग टेक्सचर होता है, कौन किसी का थोड़ा सा ज़्यादा मॉइस्चराइज होता है, किसी का बहुत सॉफ्ट होता है, किसी का बहुत सूखा होता है, ऐसा होता है दाल का। तो मैंने दाल अच्छे से चला के और सीटियाँ लगा ली थी। थोड़ा दाल हमको मोटा भी रहेगा तो चलेगा, क्योंकि जब हम ये रेसिपी बनाते हैं लास्ट तक दाल एकदम गल जाता है। पानी ऐड कर दिया था, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया था क्योंकि पानी पानी हो जाता, थोड़ा दाल थिक था तो इसमें पानी डाला, फिर इसको बॉयल कर दिया। उसके बाद हमने सिंपल सा आटा लगाया था, थोड़ा कड़क आटा लगाया था, रोटी से थोड़ा सा टाइट आटा लगाया था और इसकी ऐसे छोटी छोटी पूड़ियाँ बना ली थी। इस पूड़ी को बीच से ऐसे चिपका लेंगे एंड साइड साइड से ऐसे चिपका के एक फ्लावर का शेप दे देंगे। ये फ्लावर का शेप वाला ही मुझे अच्छा लगता है। बहुत लोग मैंने देखा है यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो जिसमें ये पूड़ियाँ ही डाल देते हैं दाल में और बना देते हैं। तो अलग-अलग जगह का अलग-अलग नाम, अलग-अलग टेक्निक होता है अपना। यहाँ पे मैंने ऐसे सारी पूड़ियों का ऐसे बना लिया है फूल और ये थोड़े से आटे बचे थे ना, इसको हम लोग गांव पूर्वांचली भाषा में हम लोग इसको चेहुआ बोलते हैं। तो चेहुआ बना लिया था जो कि थोड़ा दाल में जाने के बाद अगर ये पक जाता है ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने तो वैसे खाया नहीं था एक भी चम्मच, क्योंकि मैंने ना कल शाम में तीन साढ़े तीन बजे खाना खाया था तो मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था खाने का।
तो मैंने एक भी चम्मच नहीं खाया, लेकिन बहुत अच्छा बना था। ये लहसुन और मिर्ची का जो फ्लेवर है दाल में ना, बहुत ही अलग टेम्पटिंग लगता है टेस्ट। यहाँ दाल हमारा थोड़ा बॉयल हुआ था, पानी जो डाला था उसके बाद से ये डाल देंगे। इसको डालने के बाद बहुत ज़्यादा चलाना नहीं है क्योंकि आटा एकदम गीला है, अभी कच्चा है, तो हल्का सा बस इसको मिला देना है। मिलाने के बाद अगर आपका बहुत टाइम है आपके पास तो आप इसको ऐसे ही पका लो, नहीं तो मैं तो सीटियाँ लगा देती हूँ। दो सीटी लगा दिया था मैंने और अच्छे से बन के तैयार है। इसको आप फ्राई भी कर सकते हो मतलब, लेकिन मैंने नहीं किया, मुझे बिना फ्राई के ही पसंद है बनाना। तो मुझे खाना तो था नहीं, लेकिन वैसे भी मैं फ्राई नहीं करती हूँ। यहाँ सुबह होते होते मैं लग गई थी फिर से किचन में। अभी हो रहा है साढ़े छः का टाइम और मैं पवन जी के लिए बना रही थी टिफ़िन। यहाँ टिफ़िन में बनाया था मैंने पराठे। उसके फ्रेंड ने टिफ़िन नहीं लेके मतलब उसके फ्रेंड ने टिफ़िन नहीं लिया था, तो मैंने चार पराठे रख दिए थे पवन जी के लिए, दो उसके लिए, दो उसके फ्रेंड के लिए, और आलू की भुजिया बना ली थी। ये टिफ़िन में मुझे बहुत ही बेस्ट लग बेस्ट लगता है कि आलू की भुजिया फटाफट से बना लो, आलू छौंक दो कट करके मिर्चा के साथ और उसके बाद पराठे सेक लो फटाफट से। तो ये मेरा पहला काम होता है। मम्मी नहीं है तब से मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं टिफ़िन बना के दूँ, वरना मम्मी ही पहले बनाती थी, हम लोग तो सोए रहते थे या फिर उठते भी थे तो इधर उधर के कामों में। एंड इसके बाद बहुत सारा मिर्चा आ गया था घर पे, तो मिर्चा हमने कट कर लिया था, तेल में इसको भून दिया। मैं बहुत टाइम से ऐसा करती हूँ कि मुझे अच्छा लगता है दाल के साथ ही मिर्चा खा खा लेते हैं और मिर्चा सद भी जाता है, सड़ता नहीं है। तो मिर्चा को अच्छे से भुनने के बाद इसको जब ठंडा हो गया ना तो इसमें ऐड करेंगे नमक और एक ऐड कर देंगे नींबू का रस। तो एक नींबू का रस ऐड कर देंगे और और इसको दस बारह दिन बारह दिन तक आप इजीली खा सकते हो रख के फ्रिज में या फिर ऐसे भी रख के। तो ये ये मैंने बना लिया था सुबह के टाइम में टिफ़िन बनाने के बाद। तो यहीं तक ये वीडियो थी। वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाय।